राज जो कुछ हो इशारों में बता भी देना हाथ जब उससे मिलाना तो दबा भी देना मैं प्रनिती सुशील कुमार शिंदे जो लोग सभा की सदस्य निर्वाचित हुई हूँ इश्वर की शपत लेती हूँ अब जल्दी करने पड़ेगी नमस्का आप एंटीक वारल की यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है काफी दिनों से सोशल मीडिया पर चर्चा चल लही है कि राहूल गांदी आखिर शादी कप करेंगे प्रियंका गांदी ने तो चुनावी मंच से ही एक कारकरता के सवाल का जवाब देने के लिए राहूल गांदी से कहा कारकरता ने पूछा था कि आप शादी कब करोगे तब राहूल गांदी ने कहा कि लगता है अब जल्दी ही शादी करनी पड़ेगी आप जल्दी ही करनी पड़ेगी आपको क्या लगता है कि राहूल गांदी ने मजाक में कहा था नहीं उनका लहजा भले ही मजा किया था लेकिन बात गंभीर थी राहुल गांदी की शादी को लेकर उनके घर में भी चर्चा शुरू हो गई है और ये तै हो चुका है कि वो शादी करेंगे लेकिन कौन है वो लड़की जिससे राहूल गांदी शादी करने जा रहा है आज के वीडियो में हम उसी दुलहन के बारे में चर्चा करेंगे तो राहूल गांदी की दुलहन बनने जा रही है प्रनीती शिंदे जी हाँ महरास्ट के सोलापूर की सांसद प्रणीती शिंदे है जो कॉंग्रेस के सिनियर लीडर और पूर्व केंदरी मंत्री सुसील कुमार शिंदे की बेटी है सुनकर हैरानी हुई होगी सोलापूर एक रिजर्व सीट है मतलब प्रणीती दलित है तो राहुल गांदी जातपाद को दरकिनार करते हुए दलित समाज में शादी करने जा रहे है बीजेपी सांसद अनुराख ठाकूर को इस सादी में शरीक होकर नाचना चाहिए ताकि उन्हें उस सवाल का जवाब मिल सके जो उन्होंने लोकसवा में पूछा था इस साल नवंबर में सम्भावना है कि राहुल और प्रणीती की शादी को लेकर सोसल मीडिया में चर्चा शुरू हुए बहुत दिन नहीं हुए बलकि ये चर्चा उस दिन से शुरू हुई जब नव निर्वाचिस सांसद लोकसवा में शपत ले रहे थे प्रणीती जब शपत लेने के लिए आगे बढ़ी तो राहुल ने हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ उनकी तरफ बढ़ा दिया इस वीडियो की सोसल मीडिया पर काफी चर्चा है किसी को नहीं मालुम था कि ये हाथ मिलाने का मसला सियासत से जुड़ा नहीं था देखा गया है कि राहुल और प्रणीती की नजदीकिया काफी बढ़ चुकी है भाराज जोड़ो यात्रा और निया यात्रा के दोरान भी आपने दोनों को साथ देखा होगा प्रणीती अपने एक्स हैंडल पर राहुल गांदी को अक्सर बॉस कहकर संबोधित करती है लेकिन फिर एक सवाल लोगों के जहन में आया कि राहुल गांदी की उम्र 1970 के हिसाब से 54 साल और प्रणीती की उम्र 1980 के हिसाब से 44 साल मतलब दोनों के भीज 10 साल का फर्क है मेचियोरिटी के हिसाब से तो ये फर्क जादा नहीं है पर सोचिए कि राहुल गांदी प्रणीती से शादी करते हैं तो इससे उन्हें जितने व्यक्तिकत फायदे होंगे उससे कहीं जादर राजनेतिक फायदे होने वाले हैं भारत में जाती की राजनीती और धर्म की राजनीती ये कभी खतम होने वाली नहीं है और बाई चांस प्रनीती ऐसे समाज से आती है जो भारत की राजनीती का एक अहम हिस्सा है जी हाँ अनुसूचित जातियों का समाज दोनों पढ़े लिखे हैं और दोनों कॉंग्रेस के सांसद है कुल मिलाकर जोड़ी अच्छी है तेलंगाना विधान सबचनों में कॉंग्रेस ने जीतने के बाद मुख्यमंत्री रेवंत रेड़ी के शपत समारों में दूसरे राज्यों के कई नेताओं को बुलाया था लेकिन समारों में राहुल और प्रियंका गांधी के होने के बावजूत प्रनीती आकरसंड का केंद्र बनी रही राहुल और प्रियंका के साथ स्टेज पर उन्हें काफी तरजीव मिली और प्रनीती की हर जगे चर्चा होने लगी गांधी परिवार के भीतर से भी साधी को लेकर काफी positive खबरें आ रहे ही ग्रह मंतरी रह चुके सुसील सिंदे की गांधी परिवार के बीच काफी पूछ परख है सिंदे ऐसे नेताओं में से हैं जिन्होंने कॉंग्रेस के सबसे कठिन समय में भी पार्टी के साथ नहीं छोड़ा इसलिए सोनिया गांधी प्रनीत को लेकर comfortable है प्रियंका गांधी भी प्रनीती को पसंद करती है वैसे भी गांधी परिवार में जातियों का कोई बंधर नहीं है इस परिवार में कोई ब्रामन था तो कोई पार्सी तो कोई क्रिस्चियन लेकिन परिवार का गांधी सरनेम ऐसा है जो आजादी से लेकर आज तक फ्रीडम मूव्मेंट को रिप्रेजेंट करता है राहुल और पनीति पर आपका क्या ख्याल है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें वीडियो को शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे अबडेट्स आपको मिलते रहें नमस्कात